हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली एक कंप्लीटली रेक्टेंगल बना रही है, कुछ लंबाई में है इनकी हथेली और ऐसी शेप आप देख सकते हैं एक प्रॉपरली आयताकार शेप बन रही है जो शो करती है काफी ज्यादा एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को, काफी ज्यादा एनालिसिस करने की इनकी नेचर रहेगी। और फिंगर्स का लेंथ जो फिंगर्स की है वो भी यहाँ पर काफी अच्छी है, अच्छी लंबाई में फिंगर्स का होना और हथेली का भी लंबाई में होना यहाँ व्यक्ति को काफी एनालिटिक टाइप का पर्सन बनाती हैं। और ऐसे व्यक्ति हर काम को पूरी तरह से जांच पड़ताल करके ही शुरू करते हैं। और अब यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स में इनकी जो बृहस्पति फिंगर है उनकी लेंथ ज़्यादा है यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर के मुकाबले, तो काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ इनके भीतर रहेंगी। और लीडरशिप के साथ साथ इस तरह की फिंगर होने की वजह से थोड़ी सी ईगो भी व्यक्ति में रह सकती है। तो आपको दिखाना चाहूँगा लंबाई यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे इस तरह से हम कंपेयर कर सकते हैं। जो इनकी बृहस्पति फिंगर की लेंथ ज़्यादा है, सूर्य फिंगर की लेंथ थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन काफ़ी अच्छी लंबाई में यह फिंगर भी जो शो करती है आर्टिस्टिक क्वालिटी को, क्रिएटिव क्वालिटीज़ को और काफ़ी अच्छे सोशल सर्कल को भी। यहाँ पर शनि फिंगर की लेंथ काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है जो शो करती है हार्ड वर्किंग नेचर को। और अगर इनकी मरकरी फिंगर को देखा जाए तो थोड़ी लो सेट होती हुई यहाँ पर मरकरी फिंगर, और लंबाई में यहाँ पर फर्स्ट फैलेंस से थोड़ा नीचे रह रही है जो थोड़ी शाई नेचर की तरफ भी इशारा करती है। अदरवाइज कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहेंगे क्योंकि इनकी जो मरकरी फिंगर है लेंथ में अच्छी है, लेकिन फर्स्ट फैलेंस से शॉर्ट होने की वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है। तो आगे देखते हैं इनकी फिंगर्स के ऊपर बनने वाली आड़ी और सीधी रेखाओं को। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ रेखाएं मुझे नजर आ रही हैं जो कुछ सीधी रेखाएं हैं और जिसकी वजह से एक अच्छी नेचर रहेगी, लेकिन यहाँ पर साथ ही साथ आपको कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएं भी नजर आ रही होंगी जो काफ़ी सारी रेखाएं इनके फैलेंजेस के ऊपर और जो मिडिल फैलेंज है उसके ऊपर नजर आ रही है, जिसकी वजह से थोड़ी सी अग्रेसिव नेचर रहती है, थोड़ा ज़िद्दी स्वभाव रहता है। और ऐसे व्यक्ति कई बार अपने अच्छे फ्रेंड्स को भी खो देते हैं अपने इसी अग्रेसिव नेचर की वजह से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके माउंट्स इनके बारे में क्या बताते हैं और उसके बाद लाइंस को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसी लाइन बन रही है जिसमें कोई भी माउंट मुझे यहाँ पर यहाँ पर ज़्यादा लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। माउंट्स जो है काफ़ी अच्छी स्पेस ले रहे हैं, जिसकी वजह से काफ़ी पॉजिटिविटी रहती है लाइफ में। तो चलिए वन बाई वन सभी माउंट्स को क्लोजली चेक करते हैं, उसके बाद लाइंस को चेक करेंगे। काफ़ी सारी लाइंस हैं इनके हाथ में, जिसके वजह से थोड़ी सेंसिटिविटी भी रहती है। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर माउंट्स को, तो आप देख सकते हैं क्लोजली अगर आप देखेंगे नजर आएगा आपको इनका जो बृहस्पति माउंट है काफ़ी उभरा हुआ और इनकी जो हार्ट की लाइन है पूरी तरह से बृहस्पति माउंट तक पहुँचती हुई काफ़ी परंपरावादी टाइप की पर्सनैलिटी रहती है, आइडलिस्टिक टाइप की पर्सनैलिटी रहती है और ऐसे व्यक्ति अपनी परंपराओं को मानने वाले और धर्म कर्म के कार्य करने वाले रहते हैं। एक हल्की प्रोग्रेस लाइन ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस रहेगी। और इस रेखा का माइंड की लाइन से ऊपर चलना शो करता है कि अपने शार्प माइंड की वजह से ऐसे व्यक्ति तरक्की कर पाते हैं। और उसके अलावा भी अगर आप देखें आपको नजर आएगा यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन से भी निकलकर कुछ लाइंस ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं, जिसकी वजह से प्रोग्रेस रहेगी। लेकिन यहाँ पर प्रोग्रेस मिडिल एज के बाद ज्यादा दिखाई दे रही है। अगर बात की जाए शनि माउंट की, तो आप देख सकते हैं शनि माउंट यहाँ पर एवरेज है, ना ही बहुत ज्यादा दबा हुआ शनि माउंट और ना ही बहुत ज्यादा उभरा हुआ, तो एक बैलेंस्ड माउंट है जिसकी वजह से लाइफ में अच्छी मेहनत भी रहेगी और काफी अच्छी प्रोग्रेस भी रहेगी, क्योंकि शनि रेखा बहुत क्लियर मुझे नजर आ रही है। और आप देख सकते हैं इस एज से शनि रेखा बहुत अच्छे से चलती हुई, आपको दोबारा से एक ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। तो इस तरह से इनकी शनि रेखा जो नीचे से चलती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ पर ओवरलैप हो रही है लगभग यहाँ पर ट्वेंटीज की एज में, और बाहर से आकर एक रेखा का ऊपर की तरफ चलना फॉरेन से इनकम को भी यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। जब भी चंद्रमा के एरिया से रेखा चले तो यह बहुत अच्छी बाहरी सपोर्ट को दर्शाती है, और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ इस तरह की रेखा का होना शो करता है कि लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस भी रहेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सीधी रेखा चलती हुई और कुछ इस तरह से एक ब्रिज फॉर्मेशन हो रही है दोनों रेखाओं के बीच में। तो यहाँ पर कुछ चेंजेस लाइफ में रह सकते हैं अराउंड 25 की एज में, और आगे इस तरह से बहुत स्ट्रांग होकर शनि रेखा का बढ़ना शो करता है काफी स्ट्रांग प्रोग्रेस को। आगे आप देख सकते हैं सूर्य माउंट को, तो यहाँ पर जो सूर्य माउंट है इनका नजर आ रहा है थोड़ा सा दबता हुआ, जिसकी वजह से नेम एंड फेम मिलने में थोड़ी दिक्कतें रहती हैं। सूर्य रेखा भी थोड़ी वेवी है, अच्छी सोसाइटी में जान पहचान तो रहेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा फेम मिलने के चांसेस यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे।
आप देख सकते हैं इनकी जो इनका मरकरी माउंट है, मरकरी माउंट काफ़ी क्लियर है, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन मुझे यहाँ पर नज़र नहीं आ रही। कुछ इस साइज की मरकरी लाइन है जिस वजह से बिजनेस एक्यूमेन थोड़ा सा कम हो जाता है। अगर काफ़ी सारी खड़ी रेखाएँ मरकरी माउंट पर हों और स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन हो तभी व्यक्ति बिजनेस कर पाता है। तो इनके लिए जॉब करना ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि शनि रेखा यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो जॉब में ही काफ़ी अच्छी तरक्की के चांसेस मुझे नजर आ रहे हैं। आगे देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन को। हार्ट लाइन यहाँ पर कुछ इस तरह से ब्रांचेस बनाकर चलती हुई और यहाँ पर हार्ट लाइन का डबल होना हार्ट की हेल्थ को वीक करता है। ओल्ड एज में चलकर यह जो एज रहेगी लगभग 55 के बाद की एज से हार्ट की हेल्थ थोड़ी कमज़ोर हो सकती है। और अगर देखा जाए तो हार्ट की जो लाइन है काफ़ी अच्छे से चलती हुई और यहाँ पर ऊपर की तरफ बढ़कर बृहस्पति माउंट तक, यह जो एरिया रहता है बृहस्पति माउंट का एरिया रहता है। और जब भी हार्ट की लाइन बृहस्पति माउंट तक पहुंचती है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही लॉयल एंड ऑनेस्ट भी होते हैं। तो धर्म कर्म के कार्य करने वाले, दान वगैरह करने वाले, डोनेट करने वाले, तो ऐसी क्वालिटीज इनके अंदर रहेंगी क्योंकि बृहस्पति का प्रभाव हार्ट के ऊपर ज़रूर रहता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ सेटबैक्स, इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस और साथ में विष्णु सिंबल यहाँ पर बनता हुआ। जब भी हार्ट की लाइन वी सिंबल में चेंज होती है, आगे चलकर इस तरह से एक वी सिंबल बनता है तो यह बहुत लकी चिन्ह माना जाता है। इसकी वजह से व्यक्ति अपनी लाइफ में काफ़ी तरक्की कर पाते हैं। और जिनके हाथ पर यह चिन्ह बनता है इन्हें मैं हमेशा यही राय देता हूं कि कभी भी अनफेयर मीन्स से पैसा कमाने की कोशिश ना करें, अच्छे कर्मों से पैसा कमाएं तो लाइफ में बहुत तरक्की रहती है। आगे देखते हैं इनकी माइंड की लाइन को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर माइंड की लाइन कुछ इस तरह से एक ब्रांच के साथ आगे बढ़ती हुई और इनकी माइंड की लाइन जो है वो इनकी लाइफ लाइन से बिल्कुल अलग होकर चल रही है। दोनों के बीच में काफ़ी सारा गैप नजर आ रहा है जो शो करता है एक इंडिपेंडेंट एंड रिस्पॉन्सिबल टाइप की पर्सनालिटी को। और बृहस्पति माउंट से एक ब्रांच का आकर जुड़ना इस लाइन में शो करता है एम्बिशियस नेचर को, और ऐसे व्यक्ति बहुत ही एम्बिशियस होते हैं और अपनी एम्बिशंस को पूरा करने के लिए जी जान लगा देते हैं। तो यहाँ पर माइंड काफ़ी शार्प नजर आ रहा है, लेकिन आगे चलकर माइंड की लाइन का झुकाव थोड़ा सा तनाव भी इनको दे सकता है। अदरवाइज काफ़ी शार्प माइंडेड पर्सन ये रहेंगे। अब बात करते हैं इनकी लाइफ लाइन की, तो आप देख सकते हैं शुरू की लाइफ लाइन थोड़ी सी वीक है और आगे 25 के अराउंड एज से प्रोग्रेस नजर आ रही है। यहाँ से जितनी भी ब्रांचेस ऊपर की तरफ चल रही हैं ये सारी लाइंस प्रोग्रेस लाइंस कहलाती हैं, तो लाइफ में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस रहेगी। और इनकी जो माइंड की इनकी जो लाइफ की लाइन है काफ़ी लंबाई में भी है, जो एक लंबी एज को भी शो करती है। आप देख सकते हैं लगभग यहाँ से शुरू होकर इनकी लाइन कंप्लीटली बेस तक पहुँच रही है। तो 85 से 90 तक की एज रहने के यहाँ पर चांसेस दिखाई दे रहे हैं और माइंड की लाइन से बाहर की तरफ एक रेखा का चलना फॉरेन ट्रैवल्स को भी शो करता है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे फॉरेन ट्रैवल्स रहेंगे। फॉरेन ट्रैवल के जो और चिन्ह हैं वो भी आपको दिखलाना चाहूँगा। जिस तरह से चंद्रमा से ऊपर की तरफ उठती हुई रेखाएं आप देख सकते हैं और यहाँ पर एक फिश का चिन्ह बनता हुआ आपको नजर आ रहा होगा कुछ इस तरह से यहाँ पर। तो इस तरह के चिन्ह होना और लाइफ लाइन से एक लाइन का बाहर की तरफ निकलना, ये सभी चिन्ह फॉरेन ट्रैवलिंग को शो करते हैं। बेशक ये परमानेंटली सेटल ना भी हो फॉरेन में, लेकिन लंबा समय वहां रह सकते हैं और काफी अच्छा पैसा विदेश से कमा सकते हैं, क्योंकि इनकी भाग्य रेखा जो है वो भी चंद्रमा के एरिया से चलती हुई नजर आ रही है। लाइफ में अप्स एंड डाउन्स काफी रहेंगे इनके, क्योंकि इनके जो इनका माउंट है, मार, जो मार्स माउंट है वहां से कुछ लाइंस इस तरह से क्रॉस करती हुई इनकी लाइफ लाइन को, और जितनी भी लाइंस लाइफ लाइन को टच होती हैं इस साइड से आकर या क्रॉस करती हैं, ये सभी लाइंस स्ट्रगल देती हैं और कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं लाइफ में। लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पर थर्टीज़ की एज के बाद लाइन बहुत क्लियर है और कोई भी ज़्यादा स्ट्रगल मुझे नज़र नहीं आ रही। तो शुरू में दिक्कतें रहेंगी, अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, स्ट्रगल रहेगी, लेकिन आगे की लाइफ काफ़ी अच्छी रहनी चाहिए इनकी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वरी लाइंस मौजूद हैं इनके शुक्र एरिया के ऊपर भी, तो थोड़ी चिंताएं तो लाइफ में रहेंगी, लेकिन ज़्यादा इनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग वीनस है इनका। और यहाँ पर यव का चिन्ह बनता हुआ इन्हें धार्मिक प्रवृत्ति का इंसान बनाएगा और साथ ही साथ धन की कमी नहीं रहती जिनके हाथ पर भी इस तरह से यव का चिन्ह बनता है। ओवरऑल यहाँ पर जो मून एरिया है वो थोड़ा सा वीक होता हुआ, जिसकी वजह से थोड़ा मानसिक तनाव लाइफ में रह सकता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे चांसेस इनकी स्ट्रेस लाइन से भी नजर आ रहे हैं। आपको दिखाना चाहूँगा जिस तरह से यह एक स्ट्रेस लाइन इनकी माइंड की लाइन को क्रॉस कर रही है और माइंड की लाइन तक कुछ हल्की लाइंस, जैसे यह लाइन भी माइंड की लाइन की तरफ चल रही है, तो और माइंड की लाइन का नीचे की तरफ झुकना और साथ में चंद्रमा का एरिया इस तरह से आड़ी रेखा से डिस्टर्ब होना कहीं ना कहीं मानसिक तनाव की तरफ भी इशारा करता है। तो लाइफ में थोड़ा स्ट्रेस इनके ज़रूर रहने वाला है, लेकिन फाइनेंशियली काफ़ी अच्छी लाइफ इनकी मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ। और ओवरऑल फिजिकल हेल्थ इनकी अच्छी रहने वाली है, क्योंकि इनकी जो लाइफ लाइन है वो काफ़ी स्ट्रांग और फुल ऑफ एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।